हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल the exam tak पे। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग साइंस के प्रश्नों को कवर करने वाले हैं। इससे पहले हम ऑलरेडी 5 सेट को कवर कर चुके हैं। अगर आप अभी तक नहीं देखे हैं तो जाकर चैनल के प्लेलिस्ट में या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन से जो है उसका लिंक से जो है वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला सवाल है कि वाहनों से निकलने वाली गैस कौन सी है। वाहनों से निकलने वाली गैस की बात करें तो वाहन से जो है वो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है, जो कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस। यह जो है वाहनों के द्वारा निकलती है। अगला हमारा प्रश्न है कि खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली गैस मुख्यतः कौन सी है। खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली गैस की बात करें तो खाना बनाने में जो है वो मीथेन गैस का प्रयोग किया जाता है, तो मीथेन गैस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ साबुन बनाने के लिए प्रयुक्त होती है। निम्न में से कौन सा पदार्थ साबुन बनाने के लिए प्रयुक्त होती है। साबुन बनाने में बात करें तो यह जो है वनस्पति तेल का प्रयोग किया जाता है, तो वनस्पति तेल इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि मनुष्य के शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है। मनुष्य के शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया जो कि डायलिसिस कहलाती है, तो डायलिसिस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रखने में ज़रूरी होता है, यह कौन सा विटामिन है। इसकी बात करें तो यह जो है विटामिन सी है, जो कि खट्टे फलों में पाया जाता है और यह जो है चर्म को स्वस्थ रखने में ज़रूरी होता है। अगला हमारा प्रश्न है कि किसकी कमी से मधुमेह होता है। मधुमेह की बात करें तो मधुमेह जो है वो इंसुलिन की कमी से होता है। फ्रेंड, अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि पौधों एवं पेड़ों का खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। पौधों एवं पेड़ों के खाना तैयार करने की प्रक्रिया की बात करें तो इसकी जो प्रक्रिया है वो फोटोसिंथेसिस कहलाती है, तो फोटोसिंथेसिस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेजी करने के लिए उत्तरदायी पदार्थ कौन सा है। इसकी बात करें तो यह जो है एंजाइम उत्तरदायी पदार्थ है, जो कि जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रतिक्रिया करने में जो है तेजी लाती है। अगला हमारा प्रश्न है कि प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया था। प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट की बात करें तो यह जो है 19 अप्रैल 1975 को छोड़ा गया था, तो 19 अप्रैल 1975 इसका राइट आंसर हो जाएगा। 19 अप्रैल 1975 को जो है प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट को छोड़ा गया था।
अगला हमारा प्रश्न है कि इनसैट 2A को कब छोड़ा गया था। इनसैट 2A की बात करें तो इनसैट 2A को जो है वो 10 जुलाई 1992 को छोड़ा गया था। तो 10 जुलाई 1992 इनसैट 2 इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न को देखते हैं। फ्रेंड मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें जो जितने भी प्रश्न हैं वो इम्पोर्टेंट या फिर प्रीवियस ईयर के हैं, तो आप लोग जो है शुरू से अंत तक वीडियो में ज़रूर बने रहेंगे। अगला हमारा प्रश्न है कि पानी का घनत्व अधिकतम होता है। पानी के घनत्व की बात करें तो पानी का घनत्व जो है वो अधिकतम 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। तो 4 डिग्री सेंटीग्रेड या फिर सेल्सियस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि दाढ़ी बनाने के लिए काम में लाते हैं। दाढ़ी बनाने के काम में जो है वो अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो अवतल दर्पण इसका राइट आंसर हो जाएगा। अवतल दर्पण का प्रयोग जो है वो दाढ़ी बनाने में किया जाता है। अगला हमारा प्रश्न है कि दोपहर के 12 बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई देता है। दोपहर के 12 बजने के समय जो है इंद्रधनुष वो कहीं नहीं दिखाई पड़ेगा, क्योंकि इसका जो है प्रतिबिंब सामने की ओर पड़ेगा तो इंद्रधनुष जो है नहीं बन पाएगा। तो इसमें जो है 12 बजे के बाद किसी दिशा में इंद्रधनुष नहीं दिखाई देगा। अगला हमारा प्रश्न है कि दूरदृष्टि निवारण के लिए काम में लाते हैं। दूरदृष्टि के निवारण के लिए जो है इसमें जो है उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो उत्तल लेंस जो कि दूरदृष्टि दोष के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला हमारा प्रश्न है कि फ्यूज का और यही निकट की बात करें तो निकट में जो है वो अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, दूर में उत्तल लेंस। अगला हमारा प्रश्न है कि फ्यूज का सिद्धांत है। फ्यूज का सिद्धांत की बात करें तो फ्यूज का जो सिद्धांत है वो विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव है। विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव जो कि एक फ्यूज का सिद्धांत है। अगला हमारा प्रश्न है कि प्रकाश का शून्य अवकाश में वेग अनुमानतः जो है कितना होता है। प्रकाश के शून्य अवकाश में वेग का अनुमानतः मान की बात करें तो इसका जो है मान वो 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड होता है। तो 3 × 10⁸ metre पर सेकेंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि धोने के सोडे का रासायनिक सूत्र क्या है। धोने के सोडे का रासायनिक सूत्र की बात करें तो इसका रासायनिक सूत्र जो है Na2CO3 है। तो Na2CO3 जो कि धोवन सोडा है, तो Na2CO3 इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है शुष्क बर्फ है। शुष्क बर्फ की बात करें तो यह जो है एक ठोस कार्बन डाइऑक्साइड है। तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। शुष्क बर्फ एक ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। अगला हमारा प्रश्न है कि रासायनिक उद्योग में कौन सा तेजाब मूल रासायनिक माना जाता है। रासायनिक उद्योग में जो है तेजाब की बात करें तो यह जो है H2SO4 मुख्य रासायनिक तेजाब माना जाता है। तो H2SO4 इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि परमाणु के नाभिक में निम्न कण होते हैं। परमाणु के नाभिक की बात करें तो परमाणु के नाभिक में जो है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये दोनों जो है परमाणु के नाभिक में पाए जाते हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्न गैस में आंसू गैस की तरह काम में लाते हैं। आंसू गैस की बात करें तो आंसू गैस जो है ऑप्शन नंबर सी N2 जो है वो आंसू गैस है। अगला हमारा प्रश्न है, सॉरी यहाँ पे N2 नहीं SO2 जो है हमारा आंसू गैस है, तो SO2 इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है किस धातु से बनाया हवाई जहाज तथा रेल डिब्बे में पुर्जे के काम में लिया जाता है? पुर्जे के काम में लिए जो है हवाई जहाज में, इसमें जो है पुर्जे के काम में एल्युमिनियम का प्रयोग किया जाता है, तो एल्युमिनियम इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि आंतों में रोग के निदान में निम्न किरणों का उपयोग किया जाता है। आंतों के रोग के निदान के लिए जो है इसमें जो है एक्स किरणों का प्रयोग किया जाता है, तो एक्स किरण इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि प्रयोगशाला में सर्वप्रथम DNA का संश्लेषण किसके द्वारा किया गया था? DNA का संश्लेषण जो कि हरगोविंद खुराना के द्वारा किया गया था, तो हरगोविंद खुराना इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया? जैव विकास की बात करें तो जैव विकास को जो है सर्वप्रथम लैमार्क के द्वारा समझाया गया था, तो लैमार्क इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? प्रकाश संश्लेषण की बात करें तो प्रकाश संश्लेषण में जो है वो CO2 gas आवश्यक है, तो CO2 इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्न रक्त वर्ग सर्वात्रिक दाता है, यानी सर्वदाता रक्त की बात करें तो सर्वदाता रक्त जो है वो O है और सर्वग्राही जो कि AB है, तो सर्वदाता यहाँ पूछा है, सर्वदाता जो है वो O हो जाएगा। पुरुष जीन संगठन है, पुरुष जीन संगठन की बात करें तो पुरुष जीन संगठन जो है वो X और Y है और महिला जो कि XX है, तो यहाँ पुरुष पूछा है तो पुरुष जो है XY हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है प्रकाश संश्लेषण होता है। प्रकाश संश्लेषण की बात करें तो प्रकाश संश्लेषण जो है वो केवल दिन में होता है, तो दिन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि प्रकाश विकिरण की प्रकृति होती है। प्रकाश विकिरण की प्रकृति की बात करें तो यह जो है तरंग एवं कण के समान होती है, तरंग एवं कण के समान जो कि प्रकाश विकिरण की प्रकृति होती है। अगला हमारा प्रश्न है कि सूर्य के प्रकाश को धरती की सतह पर पहुंचने में लगने वाला समय लगभग होता है। सूर्य के प्रकाश को धरती की सतह पर पहुंचने में लगने वाला समय जो कि 8 मिनट 18 सेकंड होता है, तो 8.3 मिनट इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें लगभग देता है 18 से 20। अगला हमारा प्रश्न है कि ध्वनि का वायु में वेग अनुमानता होता है। ध्वनि का वायु में वेग की बात करें तो ध्वनि का जो है वायु में वेग और ध्वनि का वेग जो है वो 332 मीटर पर सेकेंड होता है, तो 332 मीटर पर सेकेंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न को देखते हैं।
अगला प्रश्न है कि विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर की बात करें तो यह जो है तिरुवनंतपुरम में स्थित है, तो तिरुवनंतपुरम इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? कवकों का अध्ययन की बात करें तो यह जो है माइकोलॉजी कहलाता है। कवकों का अध्ययन माइकोलॉजी। सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? सिक्कों के अध्ययन की बात करें तो सिक्कों का जो अध्ययन है वो न्यूमिस्मेटिक्स कहलाता है, तो न्यूमिस्मेटिक्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान की बात करें यह जो है हैदराबाद में स्थित है, तो हैदराबाद इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि centre for DNA fingerprint and diagnostic अवस्थित है। इसकी बात करें तो यह जो है वो हैदराबाद में भी स्थित है, centre for DNA fingerprint and diagnostic. अगला हमारा प्रश्न है कि आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? आधुनिक वर्गीकरण के पिता की बात करें तो आधुनिक वर्गीकरण के पिता जो है वो लीनियस हैं, तो लीनियस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? कोशिका का अध्ययन की बात करें तो कोशिका का जो अध्ययन है वो साइटोलॉजी कहलाता है, तो साइटोलॉजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी। अगला हमारा प्रश्न है कि कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन जो कि स्लाइडेन और स्वान के द्वारा किया गया, तो स्लाइडेन और स्वान इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? शैवालों के अध्ययन की बात करें तो यह जो है फाइकोलॉजी कहलाता है, फाइकोलॉजी जो कि शैवालों का अध्ययन कहलाता है। नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ स्थित है? नेशनल केमिकल लेबोरेटरी की बात करें तो यह जो है पुणे में स्थित है, तो पुणे इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ स्थित है? मलेरिया रिसर्च सेंटर की बात करें तो यह जो है दिल्ली में स्थित है। मलेरिया रिसर्च सेंटर जो कि दिल्ली में स्थित है। अंगूरों का उत्पादन संबंधित है। अंगूरों के उत्पादन की बात करें तो यह जो है विटीकल्चर से संबंधित है। अंगूर उत्पादन विटीकल्चर। नेत्र रोग का चिकित्सक कहलाता है। नेत्र रोग की चिकित्सा की बात करें तो इसका जो है चिकित्सक वो ये ऑप्थाल्मोलॉजी कहलाता है, तो ऑप्शन नंबर बी ऑप्थाल्मोलॉजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेत्र रोग चिकित्सक ऑप्थाल्मोलॉजी। अगला हमारा प्रश्न है कि वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात करें तो वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो इज्जत नगर में स्थित है। इज्जत नगर इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप जो है एक लाइक और एक शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए तो अगले प्रश्न को हम देखते हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? पक्षियों से संबंधित अध्ययन की बात करें तो यह जो है ऑर्निथोलॉजी में किया जाता है, तो ऑर्निथोलॉजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान जो कि गांधीनगर में स्थित है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान की बात करें तो यह जो है करनाल में स्थित है।
अगला हमारा प्रश्न है कि वायरस का अध्ययन कहलाता है। वायरस के अध्ययन की बात करें तो वायरोलॉजी जो है वो वायरस का अध्ययन कहलाता है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी वार्क कहाँ स्थित है? वार्क की बात करें तो वार्क जो है ये ट्राम्बे में स्थित है, तो ट्राम्बे इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहाँ है? नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर की बात करें तो यह जो है गुड़गांव में स्थित है। गुड़गांव इसका राइट आंसर हो जाएगा। National brain research centre Gurgaon. जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन की बात करें तो यह जो है पैथोलॉजी कहलाता है। पैथोलॉजी जो कि जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन कहलाता है। अगला हमारा प्रश्न है कि कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा कहलाती है। कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा जो कि एंटेमोलॉजी कहलाती है, तो एंटेमोलॉजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग इसकी बात करें तो यह जो है लैमार्क और ट्रेविरेनस के द्वारा किया गया। जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जो कि लैमार्क और ट्रेविरेनस। अगला हमारा प्रश्न है कि चिकित्सा शास्त्र का जनक किन्हें कहा जाता है? चिकित्सा शास्त्र का जनक की बात करें तो यह जो है हिप्पोक्रेटस को कहा जाता है। हिप्पोक्रेटस को जो है चिकित्सा शास्त्र का जनक कहा जाता है। अगला हमारा प्रश्न है कि ट्यूबरकुलोसिस रिसर्च सेंटर कहाँ स्थित है? ट्यूबरकुलोसिस रिसर्च सेंटर जो कि चेन्नई में स्थित है। ट्यूबरकुलोसिस रिसर्च सेंटर जो कि चेन्नई में स्थित है। अगला हमारा प्रश्न है कि सेंटर फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी यानी CAT कहाँ स्थित है? सेंटर फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी जो कि इंदौर में स्थित है, तो इंदौर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि मधुमक्खी पालन संबंधित है। मधुमक्खी पालन की बात करें तो मधुमक्खी पालन जो है मधुमक्खी पालन ये एपीकल्चर से संबंधित है, तो एपीकल्चर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि भूकंपों का अध्ययन कहलाता है। भूकंपों के अध्ययन की बात करें तो यह जो है सिस्मोलॉजी कहलाता है। सिस्मोलॉजी जो कि भूकंपों का अध्ययन कहलाता है। अगला हमारा प्रश्न है कि आधुनिक वनस्पति विज्ञान के जनक किन्हें कहा जाता है? आधुनिक वनस्पति विज्ञान के जनक जो कि लीनियस को कहा जाता है, तो लीनियस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि धातु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? धातु विज्ञान के जनक की बात करें तो यह जो है अरस्तु को कहा जाता है। सॉरी फ्रेंड, यहाँ पे जंतु विज्ञान का जनक किन्हें कहा जाता है? जंतु विज्ञान का जनक जो कि अरस्तु को कहा जाता है। जंतु विज्ञान का जनक जो कि अरस्तु को कहा जाता है। अगला हमारा प्रश्न है कि ट्रेडमिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? ट्रेडमिल टेस्ट की बात करें तो यह जो है हृदय से संबंधित है। ट्रेडमिल टेस्ट हृदय से संबंधित है। अगला हमारा प्रश्न है कि होमो सेपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? होमो सेपियंस की बात करें तो यह जो है मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है। होमो सेपियंस मनुष्य का वैज्ञानिक नाम। अगला हमारा प्रश्न है कि स्वप्नों का अध्ययन क्या कहलाता है? स्वप्नों का अध्ययन की बात करें तो यह जो है ऑर्निरोलॉजी कहलाता है। और न्यूरोलॉजी जो कि स्वप्नों का अध्ययन कहलाता है। अगला हमारा प्रश्न है कि केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है?
केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान की बात करें तो केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान जो कि लखनऊ में स्थित है, तो लखनऊ इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? फलों के अध्ययन की बात करें तो फलों का जो अध्ययन है वो पोमोलॉजी कहलाता है। पोमोलॉजी फलों का अध्ययन। मानव विकास का अध्ययन क्या कहलाता है? मानव विकास का अध्ययन की बात करें तो यह जो है एंथ्रोपोलॉजी कहलाता है। एंथ्रोपोलॉजी जो कि मानव विकास का अध्ययन कहलाता है। ऑस्टियोलॉजी क्या कहलाता है? ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन किया जाता है? ऑस्टियोलॉजी की बात करें तो ऑस्टियोलॉजी में जो है वो अस्थियों का अध्ययन किया जाता है। अ से ऑस्टियोलॉजी और अ से अस्थियाँ। अगला हमारा प्रश्न है कि केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान जो कि लखनऊ में स्थित है, तो लखनऊ इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड, इसमें सारे प्रश्न जो है इंपॉर्टेंट हैं, तो आप लोग जो है वीडियो में बने रहे हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान जो कि कटक में स्थित है। फ्रेंड, अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे और अपने दोस्तों के साथ भी एक शेयर जरूर कीजिएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि कीटों का अध्ययन क्या कहलाता है? कीटों के अध्ययन की बात करें तो कीटों का जो अध्ययन है वो एंटेमोलॉजी कहलाता है। एंटेमोलॉजी जो कि कीटों का अध्ययन कहलाता है। तो चलिए फ्रेंड, अब हम लोग अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? हाइड्रोजन बम की बात करें तो यह जो है नाभिकीय संलयन पर आधारित है। नाभिकीय संलयन पर जो है हाइड्रोजन बम की अभिक्रिया आधारित है। अगला हमारा प्रश्न है कि परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? परमाणु बम की बात करें तो परमाणु बम जो है वो नाभिकीय विखंडन पर आधारित है, लेकिन हाइड्रोजन बम जो कि नाभिकीय संलयन पर। और यहाँ पे परमाणु बम पूछा है तो परमाणु बम नाभिकीय विखंडन और हाइड्रोजन बम जो है नाभिकीय संलयन, ये दोनों पॉइंट को जो है आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि रडार के आविष्कारक कौन है? रडार के आविष्कारक की बात करें तो अल्बर्ट टेलर जो है वो रडार के आविष्कारक हैं। अल्बर्ट टेलर रडार के आविष्कारक। अगला हमारा प्रश्न है कि न्यूट्रिनो की खोज किसने की थी? न्यूट्रिनो की खोज की बात करें तो यह जो है पॉली के द्वारा किया गया था। अगला हमारा प्रश्न है कि आवर्त के नियम की खोज किसने की? आवर्त के नियम का खोज की बात करें तो आवर्त के नियम का जो खोज है वो मेंडलीफ के द्वारा किया गया। अगला प्रश्न है कि प्रथम नाभिकीय रिएक्टर किसके निर्देशन में बनाया गया? प्रथम नाभिकीय रिएक्टर जो कि आयरनिको फर्मी के निर्देश में बनाया गया था, तो आयरनिको फर्मी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्रथम हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था? प्रथम हाइड्रोजन बम जो कि 1952 में बनाया गया था। प्रथम हाइड्रोजन बम 1952। अगला प्रश्न है कि प्रोटॉन किस प्रकार का कण है? प्रोटॉन की बात करें तो प्रोटॉन जो है एक धन आवेशित कण है, धन आवेशित युक्त इसका राइट आंसर हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन किस प्रकार का कण है? इलेक्ट्रॉन की बात करें तो इलेक्ट्रॉन जो है ये ऋण आवेशित है, लेकिन प्रोटॉन जो है वो धन आवेशित है। अगला प्रश्न है कि न्यूट्रॉन किस प्रकार का कण है? न्यूट्रॉन की बात करें तो न्यूट्रॉन जो है वो आवेशहीन है, ना तो धन आयुक्त है ना तो ऋण आयुक्त है।
तो ये जो है आवेशहीन हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि परमाणु बम का आविष्कार किसने किया? परमाणु बम का आविष्कारक की बात करें तो परमाणु बम के आविष्कारक जो है वो ऑटो हान है। तो ऑटो हान इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्रथम परमाणु बम कब बनाया गया था? प्रथम परमाणु बम की बात करें तो यह जो है 1945 में बनाया गया था। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? इलेक्ट्रॉन की खोज की बात करें तो इलेक्ट्रॉन का जो खोज है वो जे.जे. थॉम्सन के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है कि प्रोटॉन का खोज किसने की थी? प्रोटॉन की खोज की बात करें तो प्रोटॉन का जो खोज है वो गोल्डस्टीन के द्वारा किया गया था। तो गोल्डस्टीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? न्यूट्रॉन की खोज की बात करें तो न्यूट्रॉन का जो खोज है वो जेम्स चैडविक के द्वारा किया गया था। न्यूट्रॉन का खोज जेम्स चैडविक। पोलियो के टीके का खोज किसने किया? पोलियो के टीके का खोज की बात करें तो यह जो है जॉन इसाल्क के द्वारा किया गया था। जॉन इसाल्क इसका राइट आंसर हो जाएगा। डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? डायनामाइट के आविष्कारक की बात करें तो अल्फ्रेड नोबेल जो है वो डायनामाइट के आविष्कारक हैं। पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? पॉजिट्रॉन की बात करें तो पॉजिट्रॉन का खोज जो है एमर्सन के द्वारा किया गया। एमर्सन इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न किसके वेदन क्षमता सबसे अधिक है? निम्न में से किसकी वेदन क्षमता सबसे अधिक है? सबसे अधिक वेदन क्षमता की बात करें तो यह जो है गामा किरणों की है। तो गामा किरण इसका राइट आंसर हो जाएगा। टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? टेलीफोन के आविष्कार की बात करें तो टेलीफोन का जो आविष्कार है अलेक्जेंडर ग्राहम बेल के द्वारा किया गया। तो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सोलर सिस्टम को किसने खोजा? सोलर सिस्टम की बात करें तो सोलर सिस्टम को जो है वो कोपरनिकस के द्वारा खोजा गया था। तो सोलर सिस्टम कोपरनिकस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या है? नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर की बात करें तो ट्रिगर जो है एक न्यूट्रॉन है, ट्रिगर न्यूट्रॉन। अगला प्रश्न है कि क्वांटम सिद्धांत किसने दिया था? क्वांटम सिद्धांत की बात करें तो क्वांटम सिद्धांत जो है वो मैक्स प्लांक के द्वारा दिया गया था। तो मैक्स प्लांक इसका राइट आंसर हो जाएगा। रेडियोधर्मिता का आविष्कारक किसने किया था? रेडियोधर्मिता का आविष्कारक की बात करें तो रेडियोधर्मिता का आविष्कारक जो है वो हेनरी वैकुलर है। तो हेनरी वैकुलर इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी की बात करें तो बिग बैंग थ्योरी जो है इसका सिद्धांत यह जो है डॉपलर प्रभाव पर आधारित है। तो डॉपलर प्रभाव इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सूक्ष्म तत्व है? सूक्ष्म तत्व की बात करें तो सूक्ष्म तत्व जो है वो हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन जो है एक सूक्ष्म तत्व है। भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किस नाम से जाना जाता है? भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर जो कि अप्सरा के नाम से जाना जाता है। तो अप्सरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि इलेक्ट्रॉन के आवेश पर निर्धारित किसने किया था? इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण जो है यह जो है मिलिकन के द्वारा किया गया था। तो मिलिकन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनके द्वारा जो है इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण किया गया था। अगला प्रश्न है कि परमाणु में अवस्थित सबसे हल्का कण कौन सा है? परमाणु में अवस्थित सबसे हल्का कण जो कि इलेक्ट्रॉन है। इलेक्ट्रॉन जो है परमाणु में अवस्थित सबसे हल्का कण है।
लकड़ी की आयु ज्ञात करने के लिए सहायक होती है? लकड़ी की आयु की बात करें तो इसका जो आयु है ज्ञात करने के लिए कार्बन 14 का प्रयोग किया जाता है। कार्बन 14 का प्रयोग जो है वो लकड़ी के आयु ज्ञात करने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है कि पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकरण है? पॉजिट्रॉन की बात करें तो पॉजिट्रॉन जो है, पॉजिट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन का प्रतिकरण है। तो इलेक्ट्रॉन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन का जो है प्रतिकण है, पॉजिट्रॉन इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है। पृथ्वी की आयु की आकलन की बात करें तो पृथ्वी की आयु का आकलन जो है वो यूरेनियम डेटिंग के द्वारा किया जाता है। यूरेनियम डेटिंग इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि गामा किरण की खोज किसने की? गामा किरण की खोज की बात करें तो गामा किरण की खोज जो है वो पॉल विलार्ड के द्वारा किया गया। तो पॉल विलार्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जीवाश्म की आयु का निर्धारण किसके द्वारा होता है? जीवाश्म की आयु का निर्धारण जो है वो रेडियो कार्बन डेटिंग के द्वारा होता है। रेडियो कार्बन डेटिंग इसके द्वारा जो है जीवाश्म की आयु का निर्धारण किया जाता है। पोलोनियम जो है, पोलोनियम का खोज किसने किया? पोलोनियम के खोज की बात करें तो पोलोनियम का जो खोज है वो मेरी क्यूरी के द्वारा किया गया। Polonium Marie Curie. अगला प्रश्न है कि अक्रिय गैसों का खोज किसने की? अक्रिय गैसों की खोज की बात करें तो अक्रिय गैसों का खोज जो है रैमजे के द्वारा किया गया। तो रैमजे इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि डायनामाइट बनाने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? डायनामाइट बनाने में जो है वो नाइट्रोग्लिसरीन गैस का प्रयोग किया जाता है। तो नाइट्रोग्लिसरीन गैस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया? हाइड्रोजन बम की बात करें तो हाइड्रोजन बम जो है वो जे रॉबर्ट ओपनहीमर के द्वारा विकसित किया गया। सॉरी फ्रेंड, यहाँ पे हाइड्रोजन बम पूछा है। हाइड्रोजन बम की बात करें तो हाइड्रोजन बम जो है वो सैमुअल कोहेन के द्वारा विकसित किया गया था। तो सैमुअल कोहेन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि परमाणु बम का आविष्कारक किसने किया था? परमाणु बम के आविष्कार की बात करें तो परमाणु बम का आविष्कार जो है ये जे रॉबर्ट ओपेनहीमर के द्वारा किया गया था। तो जे रॉबर्ट ओपेनहीमर इसका राइट आंसर हो जाएगा। परमाणु बम जे रॉबर्ट ओपेनहीमर। तो फ्रेंड, हमने आज के इस वीडियो में इतना ही प्रश्न को लिया था। तो आपको वीडियो कैसी लगी आप लोग ज़रूर बताइएगा, और साथ ही कमेंट में ये बताना है कि अभी तक आपने मेरे चैनल से जो है चैनल को सब्सक्राइब किए हैं या नहीं किए हैं, और सारे वीडियो को देखे हैं कि नहीं देखे हैं। अभी तक मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब नहीं किए हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। और ऐसे ही वीडियो के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहें। देखने के लिए धन्यवाद। चलिए तो अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।